राहुल गांधी के विदेश से लेकर स्रीनगर तक बयान और कॉंग्रिस का अदानी पर संग्राम इन दोनों के बीद संसत का गतिरोध खत्म होने का नाम ही नहीं दे रहा है कोशिशे तेज हो गई है राहुल गांधी ने च्टाई नियम के तहट स्पीकर को बकायदा चिठी लिखकर बोलने का वक्त मांगा है सूत्रों के मताविक उन्हें अपनी बात रखने का मौका मिल भी सकता है इधर स्पीकर ओम बिर्ला ने सभी दलों के नेताओं से भीट की ताकि सदन की कारवाई चल सके स्पीकर ने बैठक में सभी दलों से सदन चलाने के लिए साथ आने की बात भी की है तो कल राहुल गांधी ने रूल 357 के तहट अपना बयान रखने की मांग की थी और जो लोकसभा में समय गतिरोद चल रहा है उसे खत्म करने का प्रयास चल रहा है यह तस्वीरे आप देख रहे हैं राज्यसभा की कुछ समय पहले की हाला कि इस समय तो दोनों हाउस कल तक के लिए स्थकेत हो गए है लेकिन लोकसभा और राज्यसभा दोनों कल किस तरह चलेंगे इस बड़ी ख़बर पर रहेगी नज़र